अगर आप उस लेजेंड को सही तरीके से चूज़ करो तो ये आपके जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मुझे ये पूछा था कि ऐसे लेजेंड का पैर बताओ जो आपको जीतने के लिए हेल्प कर दे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि कौन से कौन से तीन लेजेंड आप लो जो आपके टीममेट में सबसे बेस्ट हो एंड आप ईजिली उनसे जीत पाओ। तो जैसे आप लोग यहाँ पे देखते हैं कि अपने पास यहाँ पे कुछ कैरेक्टर्स हैं। ये कैरेक्टर का सेट मैंने खुद पर्सनली खेला है एंड मैं आपको ये बोलूँगा कि ninety percent of the chances मैं इन कैरेक्टर का सेट लेने के बाद या फिर इन कैरेक्टर का सेट मेरे टीम में होने के वजह से मैं जीता हूँ। आप लोग इस तरीके से कर सकते हो। ये टोटली मतलब मेरे नॉलेज के हिसाब से है। अगेन जितना नहीं जितना ये टोटल डिपेंड करता है आप लोग किस तरीके से खेल रहे हो। या तो आप एग्रेसिवली खेल रहे हो, या तो आप डिफेंडिंग करते हुए खेल रहे हो, या तो फिर आप नॉर्मल ओके ओके तरीके से खेल रहे हो जो बच के खिंच के कैसे जाते हुए ऐसा। तो आपका टीम किस तरीके से काम कर रहा है उसके हिसाब से ये लेजेंड्स का कैटेगरी काम करेगा। अब वो क्या चीज़ है मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ। तो जैसे अगर आप लोग यहाँ पे देख रहे हो कैरेक्टर के ऊपर एक छोटा सा मार्कर बना हुआ दिख रहा है। ये मार्कर जो है वो आप लोगों को बताएगा कि कैरेक्टर कौन सा कौन सा एबिलिटीज़ रखता है एंड इस तरीके से आप अपना जो टीम है उसको चूज़ करो तो जिससे आपके जीतने का चांसेस बढ़ जाएगा। शुरू शुरू में जब आप खेलना स्टार्ट करोगे तो आपके पास सारे लेजेंड्स नहीं रहेंगे, वो टाइम पे आपके पास कुछ लेजेंड्स रहेंगे एंड अगर आप उस लेजेंड को सही तरीके से चूज़ करो तो ये आपके जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो पहला है ये यानी कि ट्रैकर। तो ब्लड हाउंड एक तरीके से ट्रैकिंग करता है दुश्मन कहाँ पे उसको ढूंढ के निकालता है। वैसे ही सेम तरीके से पाथ फाइंडर का भी काम है। वैसे ही सेम तरीके से अभी जो सीजन नाइन की लेटेस्ट कैरेक्टर आई है जिसका नाम है वैल्करी, उसका भी काम है, वो ढूंढती है इनेमीज कहाँ पर है। तो ये हो गया ट्रैकर वाला चीज़। अगर आपके पास वैल्करी नहीं रहेगी तो कोई बात नहीं है, आप blood hound and path finder से काम चला सकते हो। अब इसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी आता है वो आता है डिफेंडिंग। तो डिफेंडिंग मतलब यहाँ पे जिब्राल्टर, फिर इसके बाद आता है कॉस्टिक, फिर इसके बाद आता है वाटसन एंड वाटसन के बाद आते हैं रैम्पार्ट। तो ये चारों कैरेक्टर है जो डिफेंडिंग तरीके से खेलते हैं। मतलब अगर आपको डिफेंडिंग ज़्यादा करना है, आपको बचने का ज़्यादा ये है तो ऑफकोर्स आप बचते हुए खेलना चाहते हो तो ये कैरेक्टर्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे। नेक्स्ट चीज़ है यहाँ पे फॉर एग्जांपल की लाइक लाइफ लाइन, तो ये मेडिक का काम करती है। फिर यहाँ पे अगेन आते हैं अटैकिंग वाले कैरेक्टर्स, तो Wraith, Bangalore, Mirage, Octane, Revenant and ये दोनों होराइजन एंड फ्यूज, ये दोनों अटैकिंग वाले कैरेक्टर्स हैं। अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ कि आप लोग पैर अपना किस तरीके से बनाओ। देखो एक पैर अगर आपको सबसे पहले बनाने वाले हो तो पहला चीज़ याद रखना कि शुरू शुरू में अगर आप खेल रहे हो तो go for the tracking ones, या तो आप ब्लड हाउंड के लिए जाओ या तो पाथ फाइंडर के लिए जाओ। तो जैसे आप ब्लड हाउंड पे जाओगे, अभी ब्लड हाउंड पे जाने के बाद आप जैसे क्या करोगे कि यहाँ पे सर्च करोगे, दिख रहा है?
It was not my time.
सो ब्लड हाउंड बताएगा कि यहाँ पे कितने Characters है, एक कैरेक्टर यहाँ पे, एक कैरेक्टर वहाँ पे, ऐसे दो कैरेक्टर्स है।
All Father, give me sight.
अब ये ब्लड हाउंड आपको बताएगा कि कितने कैरेक्टर्स है। अब दूसरा चीज़ ये है कि इसके बाद आपको जो कैरेक्टर या आपको जो दूसरा कैरेक्टर चूज करना है वो है आपका डिफेंडिंग कैरेक्टर, जो आपको अटैक होने से या ऐसा कुछ करने से बचाएगा। सो मे बी हो सकता है वो कॉस्टिक हो, मे बी हो सकता है वो जिब्राल्टर हो, मे बी हो सकता है वाटसन या फिर रैम्पार्ट। तो जैसे आपने यहाँ पे देखा कि रैम्पार्ट का ये shield है, दिख रहा है, तो रैम्पार्ट का शील्ड आपको बचाएगा यहाँ पे कि लाइक कोई अटैक करने वाला है सामने से, तो ये अटैक से बचाने के लिए ये शील्ड यूज़ किया जाएगा।
Hey, sorry, we all need a bathroom break.
अभी <coughs> एक्सक्यूज मी, अभी इसके बाद तीसरा कैरेक्टर का बात आता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि caustic ने यहाँ पे अपना एक तरीके से गैस ट्रैप डाल दिया है, बराबर।
That was enlightened. Placing gas trap.
अब अब चीज़ ये है कि जैसे ये फटना स्टार्ट हो गया है, अब बात आता है यहाँ पे अटैकिंग कैरेक्टर का।
My vision is clear.
तो जैसे रेत है तो रेत अटैक करना स्टार्ट कर देगी और अटैक करने से क्या हो जाएगा कि वो कैरेक्टर जो है वो सिंपल सी बात है कि जल्दी से डाउन हो जाएगा।
This time will be different.
अगर पूरा इनेमी स्क्वाड आ रहा है तो भी इनेमी स्क्वाड ईजिली इन कैरेक्टर से हार सकता है। आपने अपने ये चीज़ देख लिया कि एक बंदा डिफेंडिंग कर रहा है, एक बंदा ढूंढ रहा है एंड एक बंदा इस तरीके से है कि आपको ईजिली, ये क्या चीज़ है यार, एक बंदा इजीली आपको टीम को अटैक करने के लिए हेल्प कर रहा है। ये चीज़ आपको समझ में आया। तो ये आप, मैं बोलूँगा कि ये आप पहला अपना ग्रुप में चूज़ करो जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। अब दूसरा मेरा हिसाब से जो आ, लिस्ट है कैरेक्टर्स का वो कुछ इस तरीके से है कि जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उसको मैं बोलता हूँ कि डिफेंडिंग कैरेक्टर्स। तो एक टीम में अगर तीनों डिफेंडिंग कैरेक्टर्स है सो वो भी एक तरीके से स्ट्रॉन्ग माना जाता है और एक तरीके से स्ट्रॉन्ग है। अब वो कैरेक्टर्स है कुछ इस तरीके से Gibraltar, Caustic, Wattson and Rampart. तो ये तीनों, ये चारों कैरेक्टर अगर आप यूज़ करते हो, ज़्यादा करके कॉस्टिक, वाटसन एंड रैम्पार्ट, ये तीनों की जोड़ी अगर मिला दो तो मतलब अनब्रेकेबल प्यार हो जाता है। क्यों मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे आपको पता है कि ये कॉस्टिक कॉस्टिक ने इस तरीके से
I control death. The trap is set. Data soon follow. Gas trap deployed.
Trap डाल दिया, बराबर। अब दूसरा चीज़ ये है कि यहाँ पे
I still see everything. My vision is clear.
यहाँ पे दूसरा कैरेक्टर आ जाता है रैम्पार्ट का।
Yep, I'm here, I'm back.
तो जैसे आप देख रहे हो कि Rampart ने यहाँ पे शील्ड लगा दिया, दिख रहा।
Don't ask questions. Putting up some amped cover.
तो अगर यहाँ पे बराबर बाजू में ही एक गैस कैनिस्टर है एंड बाजू में रैम्पार्ट का शील्ड है, कोई भी बंदा आप पे अटैक करने के लिए आएगा सो इससे वो भाग जाएगा। अब लास्ट चीज़ बचता है वाटसन। तो वाटसन तो अभी मेरे पास है नहीं, बट ये चीज़ सोच लो कि अगर वाटसन का इलेक्ट्रिक चार्ज है आ, तो अगर वाटसन का इलेक्ट्रिक चार्ज आपके, आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट लगा दो तो कोई भी बंदा आपके पीछे नहीं आ पाएगा, आपको अटैक नहीं कर पाएगा। एंड सिंपल सी बात है, जब तीनों कैरेक्टर्स डिफेंडिंग तरीके से सही तरीके से खेल रहे हैं एंड तीनों थोड़ा सा समझदारी से बस खेल ले तो आप इजीली तो आप इजीली अपना गेम जीत सकते हो। अब इसके बाद एक और पेयर है जो बहुत ही अच्छा है एंड वो पेयर है इस तरीके से कि आप तीनों भी अटैकिंग कैरेक्टर्स लो।
मे बी हो सकता है व्रेथ, ब्लैंगलोर एंड ऑक्टेन। बट ये ओनली काम तब करेगा जब आप अटैकिंग करना चाहते हो। अगर आपको बस अटैकिंग करना है, ऐसा नहीं है कि आपने एक कैरेक्टर ले लिया एंड कैरेक्टर लेने के बाद आप छुप के ऐसे बैठे हो। मैंने ऐसा बहुत बार देखा है कि कोई अच्छा ऐसा कैरेक्टर ले लेता है बट बाद में उसके बाद वो छुप के बैठा रहता। तो दो लोग अटैक कर रहे हैं, एक बंदा छुप के बैठा है, तो सिंपल सी बात है आपका टीम जीतने वाला नहीं है, हारने वाला है। एंड हारने वाला है वो भी इसी तरीके से, क्योंकि आप अटैकिंग आपने गलत कैरेक्टर चूज़ के लिया। आपका आपको अगर अटैकिंग कैरेक्टर चाहिए तभी अटैकिंग पे जाओ, नहीं तो आप डिफेंडिंग कैरेक्टर लेके डिफेंड कर सकते हो अपने टीम को। अच्छा, अभी नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे ये है एंड वो ये है कि लाइफ लाइन। जब किसी भी टीम में लाइफ लाइन का कैरेक्टर आ जाता है, सो एक तरीके से मैं आपको बता दूं कि वो बहुत ज़्यादा टीम पावरफुल हो जाता है। क्यों? क्योंकि लाइफ लाइन एक तरीके से बंदे लोगों को रिवाइव करती है।
Breathe easy, I'm coming in.
तो जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे आप दिख रहा है आपको, ये हील करने के लिए काम में आता है।
Patch me up, Joe.
दूसरा चीज़ ये है कि अगर कोई बंदा डाउन हो जाता है उसको रिवाइव करने के लिए भी ये काफ़ी अच्छा काम करता है। सो एक ये भी चीज़ है। तो लाइफ लाइन जो हो, लाइफ लाइन वाला जो ग्रुप होता है ऑलमोस्ट वो पावरफुल ही होता है, बट आपको थोड़ा सा संभाल के खेलना है। अगर आप आपके सामने कोई लाइफ लाइन वाला कैरेक्टर है तो ट्राई करो कि पहले लाइफ लाइन को डाउन करने के लिए, क्योंकि लाइफ लाइन का कैरेक्टर क्या करेगा कि वो दूसरे कैरेक्टर को फटाक से रिवाइव करते रहेगा। आप कितने भी कैरेक्टर को डाउन करो वो ऑटोमेटिकली दूसरे कैरेक्टर को रिवाइव कर देगा। सो, इस तरीके से ये लेजेंड का ग्रुप था। ये मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से था। आप लोग क्या बोलते हो, आप लोगों का क्या राय है वो नीचे कमेंट करके मुझे बता देना। So guys, thank you so much for watching and I hope so मैंने आपको यहाँ पे कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन दिया है। एंड यस, तो please do like and subscribe to our channel please. And अगर आप लोगों को मेरे साथ खेलना है तो मेरा आईडी आप लोगों को दिखता रहेगा नीचे, तो आप मुझे वहाँ पर रिक्वेस्ट सेंड कर देना, हम लोग साथ में खेलेंगे। आ, वो अलग बात है कि मेरा अभी लेवल जो है वो काफ़ी हाई है। सो अगर आप मेरे साथ खेलोगे तो शायद से आपका लेवल भी आ, आपको भी मतलब थोड़े से तगड़े इनेमीज मिले अगर आपने जस्ट शुरू किया है तो। तो कोई बात नहीं, हम लोग फिर भी साथ में खेलेंगे। तो that's it for the video. I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया है, एंड पसंद आया तो please do like and subscribe to our channel. Bye bye guys, good luck, God bless you.